हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम रविंद्र है और आप देख रहे हो Pharma Capital. तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं overview के बारे में। क्या store department के बारे में आपको पता है? नहीं पता है तो प्लीज़ बस। Store department सिर्फ एक store department वर्ड नहीं है, इसके अंदर भी और बहुत सारे सब डिपार्टमेंट हैं, जैसे example R M, P M, F G. तो मैं आज इन सब का आपको overview देने वाला हूँ। पहले हम डिस्कस करेंगे आर एम के बारे में, raw material store. तो रॉ मटेरियल के बारे में जानते हो क्या होता है? रॉ मटेरियल, रॉ मटेरियल रहता है जो भी प्रोडक्ट कंपनी बनाती है उसका जो रॉ रहता है, जैसे फार्मा कंपनियों में एपीआई है, पाउडर है, सेमी सॉलिड है, लिक्विड है, जो प्रोडक्ट के लिए रिक्वायरमेंट है उसको स्टोर करना उसके रिक्वायर्ड टेम्परेचर पर, ये सब हैंडल करता है कौन? आपका RM store, जो कि सब पार्ट है store department का। सेकंड होता है आपका pm store, packaging material store. तो ये भी पार्ट ऑफ स्टोर ही है। ये हैंडल करता है कार्टन, सोप बॉक्स, आउटसेटर और भी जैसे कि आपकी प्राइमरी पैकिंग है, बोतल, कैप, सीपर, इनमें कैटेगराइज रहती है क्योंकि पैकिंग मटेरियल और, और सेकेंडरी पैकिंग मटेरियल, ये सब कैटेगरी के हिसाब से इनको स्टोर करते हैं और हैंडल करते हैं। और प्रोडक्शन में भी पैकिंग मटेरियल यूज़ होता है, क्या आपको पता है? प्रोडक्शन में यूज़ होने वाला पैकिंग मटेरियल आपका पॉलीबैग, ये सब store department हैंडल करता है किसमें? Packing material store में। इसके बाद एक और डिपार्टमेंट है जो कि सब डिपार्ट है स्टोर का, उसको बोलते हैं FG या फिनिश्ड गुड्स स्टोर। तो होता क्या है, store department जब आपको raw material, packing material dispense कर देता है किसको? प्रोडक्शन को, तो प्रोडक्शन मटेरियल, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट क्या करेगा, इन सब मटेरियल को जो उसको प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करना है, मैन्युफैक्चर करना है, उसको बनाएगा। बनाने के बाद वो क्या करेगा, रेडी करने के बाद मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट स्टोर को फिर से हैंड ओवर कर देगा। लेकिन इस बार क्या रहेगा, रॉ नहीं, फिनिश गुड दे रहा होता है। तो मतलब ऐसा हो गया कि फार्मा में भले ही मटेरियल आए या जाए, एंट्री और एग्जिट सिर्फ स्टोर से होती है। ओके, मैं Ravindra, related to pharma, related to guideline और रिलेटेड टू इंटरव्यू और भी वीडियो बना रहा हूँ। ये मेरी पूरी सीरीज़ है, so please subscribe my channel Pharma Capital. Bye.